हम आपको एक बार फिर इस यात्रा में लेकर आए हैं एक और देवी के सिद्ध स्थान पर जवलपुर से करीबन 17 किलोमेटर दूर यह स्थान पहाडों की गोध में बसा हुआ है पहाडों की उचाई पे यह मंदर एक टीले पे स्थिद है और यह मंदर 1200 फिट उपर समुदर तल से यानि के जमीनी तल से 1200 फिट की उचाई पर है हमको यह भी बताया गया कि यह जो मंदर है इसमें जो माशारदा है वो सरस्वती जी के रूप में विराज़त है यह मंदर करीबन 90 साल पुराना है और देश वे देश से आने वाले भक्तों के आस्था का परतीक है अभी मैं जहां पर खड़ा हूँ वो इसी मंदर का एक स्थान है मंदर के इस तरफ लक्ष्मी नारायन जी का मंदर है और मेरे दूसरी तरफ यहां पर मही माता मंदर और काली मंदर है यह दोनों मंदर भी इसी जगा के एक महत्वपून हिस्से है यहां भी शद्धालू बड़ी संख्या में आके अपना पूजा अर्चना नैवेद यह सब पर चड़ाते हैं मंदर के ठीक सामने आप यह देख पा रहे हैं यह मा का आसन लिखा हुआ है इसका मतलब यह है कि ऐसी मानिता है कि रात को मा यहां पर विश्राम करती है और इसके बाजू में यह हवन कुंड है जहां पर की हवन पूजन और अर्चना होती है हमने भी यहां पर पूछा कि यह जो एक बेड सरी का है वो किस काम का वो किस चीज में आता है तो इसमें यहां कि पुजारी जी ने हमें बताया कि यह मा का विश्राम ग्रह है मतलब मंदर के सामने यह उनका बिस्तर लगाया जाता है अब हम आ गए हैं आशिश कुमार शुकला जी के पास शुकला जी इस मंदर के प्रधान पोचारी है और हमको पता चला कि यह मंदर 90 साल पुराना है करीबन तो हम शुकला जी से जानना चाहेंगे पहले तो बहुत-बहुत स्वागत आपका हमारे इस चैनल में बहुत- देखे क्या है बहुत प्राचीन समय में यह बहुत चोटा सा मंदिर था आज के 50 साल पहले जो है एक चोटी ची जो मढ़िया रोट के किनारे होती है वैसी एक मढ़िया इस्थाफित थी लेकिन 1974-75 में मेरे पिता जी को स्वार्गी सुवन कुमार सुकला जी को माता रानी न चलती थी उसमें गाड़ी चलाया करते थे तो यहां से वो मंदा और राइपुर के लिए जाया करते थे लेकिन यहां ना रोड था ना लाइट थी जंगल में माता रानी चोटी सी मढ़िया के रूपे ब्राजी पर माता रानी का आशिरवाद हुआ माता राधनी ने उन्हे बोला कि आप जो है सब कार छोड़के और मेरी सिवा करना है आपको तो उसके बाद हमारे पापा जी ने चोहतर पचरतर में जे वहां सीपीटी एस्वेर से रिजाइन दिया और उसमें जो पैसा उनको मिला उस पैसे से उन्होंने जो है माता रानी का पचरतर में मंदिर का चोहते हैं यह निर्मान कराया वह इतना बड़ा दिर्वान हुआ उसके बाद से जो मातारानी के एक्षा थी उस आधार पे वो निरंतर उन्हें अपना स्वयम का जो भी पैसा था पूरा मातारानी के मंदिर के विकास के लिए लगा दिया और उसके बाद यह मंदिर धीरे जो है हमारे पापा जी ने जो सड़क आप देख रहे हो यह उन्होंने अपने हाथों से खोदी थी आज भी जो लेवर है जो उस जमाने की लेवर थी आज के जो 60 साल और 70 साल के लोग आज भी हैं जी बेत वो बताते हैं कि हमें एक रूपय मिला करता था और हमारे पापा जी हुए जमाने में दीया करते थे दिन भर वो काम करते थे और उन्होंने इस रूड कर आय पिर द्हेरे धरे लाइट वेस्था कर आय ऑप अनीस् उन्होंने इस मंदिर की पूरी देख लेक और वेवस्था के रूप पूरा कार भारोनों ने समाला उसके बाद हमारे बंभी 2016 में पहस्पायर हो गई अच्छा उनके दिहान्त होने के बाद फिर हमारे दोनों भाई मैं अभय कुमार सुकला मैं आसिस कुमार सुकला और मेरा प आप लोगों ने इसको विक्स है और आप लोगों इसको विक्सतकी तकी आप को अध्य हमें यह सिखने मिलती है कि आप को जो आपके डायत तो था उसको यह अपरिवार जो है वो पूरी श्रध्ध से, पूरी भक्ती से आज भी निभा रहा है. और ये माई की ही कृपह है, एक आज ये मंदिर जो है, पूरे जबलपुर में ही नहीं, पूरे मद्धप्रदेश में हर जगे प्रसुद्ध है. बाई साब, देखे, मैं एक बात बता रहा हूं, इस जीवन में पैसा हर वेक्ती कमा सकता है, लेकिन इस दुनिया को छोड़ने के बाद उसकी दो चीजों में उसका नाम उबर्चस्व बना रहता है, या तो एक वो बहुत बुरा काम करेगा, तो उसका नाम हमेशा चलता रहेगा, जा एक बहुत अच्छा काम करेगा, मेरे प कि हम किसी मंदिर में जा की दुवागर बत्ती लगा, तो हमारे पूरवजों का ऐसा प्रताफ है, कि आज उनके कारण, आज हमें उनकी पूरी सेवा करने का उसर प्राप्त हो रहा है, हम अपने पूरवजों को हिर्दय से नमन करते हैं, और उनका आशिरबास सदा हमारे हमेशा सवनक्षों में आदमी भूलेगा कि ऐसे सेवारचना का अगर मोका मिला है तो यह बहुत कम लोग होते हैं, जो इस चीज को कर पाते हैं, बिलकुल, निसंदे, निसंदे, गुरु जी यहां से आने के पहले, हमने एक सर्वे किया था, जिसमें में यह भी पता चला, क माë के चरनों में जो भी अरजी रखी जाती है, वह ऐसा देखा गया है कि बहुत जल्दी स्वीकार होती है, देखे, क्या होता है कि ईस्वर का वास वहां होता है, जहां उसकी सचे मन से पूजा होती है, हम अगर हड़े से उसकी पूजा अच्छे से करेंगे, और उसकी अरा आप नो दिन में आके देखिएगा कि कभी हमारे यहां कोई पंड़ा पुजारी अन्न सारे लोग तभी आपको ऐसा नहीं करेंगे कि अगर आपको अगर बत्ती प्रसाद लेके आए हैं और नई लेके आए हैं तो आप वहां से प्रसाद ले सकते हैं और अपने घर के लिए ज लेगा कि जिससे आपको तिलक चंदन वाला कोई व्यक्ति हम बिठा ले और वहां आपको तिलक लगाने वाला और ग्यारा देदुरिकेस देदुए हमारे हाँ कोई परंपरा नहीं है जो स्रद्धा पूर्बा का आप अपना यहां प्रसाद चढ़ा सकते हो मातारानी के दर आस्ता बनी हुई है और लोगों का अवागमन बना रहता है और बढ़िया मातारानी सब की पुकार सुनती है और सुखसंबदी यह बहुत अच्छी बात है हम मैं और मेरा चैनल हम यही आशा करेंगे कि ऐसे ही आप और आपका परिवार मातारानी की सेवा में निरंतर लगा एक प्रशन मेरे रदय में आ रहा था हम वहां उपर गए तो हमने देखा कि एक मा के सामने एक उनका बैट जैसा लगा हुआ है यह क्या मानेता है इसकी मानेता यह है कि एक्छूल मातारानी का यह आसान है एक बात दूसरी चीज हमारे हां जमुनिया एक ग्राम है जो देव का असरवाद हमारे पिता जी उपर था उसी समझ से वह आसन बना तो वहां मतलब मुझे पुजारी जी ने बताया कि माई वहां पर आके रात में विश्राम करती है ऐसा माना जाता है जी बिलकुल बिलकुल तो कि उस स्थान में द्यो आत्मा ही बैखती थी अच्छा क्योंक यहां और साथ बजी बंद हो जाता है नो रातर में हमारा बंदिर के चार बजे खुल जाता है और राद के और हमारे वीवर्स को हमाशा करेंगे कि ऐसे ही आपका परिवार इसी सेवा में सरलगन रहे और मा की कृपा आप पे और हमारे वीवर्स पे हम पे सब बनी रहे मैं आप सबको हिरदय से धन्वादो नौरात्री की धेर सारी सोब कामना है आपके पूरे चैनल को देता हूँ और माता रानी से ये प्राथना करूंगा कि नरंतर आप प्रगती की उवर बढ़ें आपका पूरा परिवार बढ़ें जै मा सार्दा जै मा हो माई की बवस्था प अपनी मनो कामना मा के चर्णों में चलाते हैं और ऐसा माना जाता है कि सचे दिल से जो भी अपनी मुरादें मा के चर्णों में रखता है मा उसे जल्दी और जल्द से जल्द स्वीकार करती हैं कैमरामेन शेकर की तरफ से हम MP दर्शन और हमारी पूरी टीम भी मा किश्री च से जल्द और जितनी जल्दी हो सके उनकी मनों कामना पूरी करें MP दर्शान की तरफ से मैं सौरब सब लोग और शेखर यहां पर आप सब को यहां का एक ओवर्व्यू देते हुए